नमस्कार, जय जोहार। साथियों, jago panch में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, jago panch लगातार अंधविश्वास और पाखंड को उखाड़ फेंकने के लिए आपको ज्ञानपरक, बुद्धिपरक, विवेकपरक वीडियोस देता है। इसी संदर्भ में आज भी बड़ा महत्वपूर्ण वीडियो होने जा रहा है कि भगवान आपके घर की चौकीदारी करेंगे, भगवान आकर आपकी रक्षा स्वयं करेंगे, भगवान आपके दाहिने रहेंगे, भगवान आपका भविष्य संवारेंगे, भगवान आपका हर वो काम करेंगे जिसे आप चाहते हैं। आप समृद्ध होंगे, शक्तिशाली होंगे, भाग्य आपका अच्छा होगा जब आप भगवान को जान और समझ लेंगे। तो भगवान को हम कैसे जानेंगे, भगवान को हम कैसे समझेंगे, जब हम इस वीडियो को आखिरी तक आप देखेंगे तभी जाकर पता चलेगा। तो भगवान के बारे में सबसे पहले हमें अध्ययन करना होगा कि आखिर ये भगवान का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले हम चलेंगे, हमारे समाज में अधिकतर लोग जो जानते हैं कि भगवान का मतलब क्या होता है। भगवान का मतलब एक ईश्वर, एक देवता, एक देवी और उस सुप्रीम पावर को लगाते हैं जो हम सभी को चला रहा है। लेकिन सबसे पहले हम भगवान की परिभाषा को समझते हैं। आखिर भगवान की परिभाषा क्या है? अगर हम अपने अनुसार लें तो अपने अनुसार हम बाद में बताएंगे। सबसे पहले जो हमारा समाज जानता है उसके अनुसार जानते हैं। हमारा समाज क्या जानता है, तो सबसे पहले हम भगवान की परिभाषा तैत्तिरीयोपनिषद की के अनुसार बताएंगे। तैत्तिरीयोपनिषद में 3.1 में लिखा गया है, जिससे संसार उत्पन्न हो, जिससे संसार का पालन हो, जिसमें संसार का लय हो, उसका नाम भगवान है। वेदांत 1.1.2 ने भी यही कहा कि जिस भगवान से संसार प्रकट हो, पालन हो, प्रलय हो, वो भगवान है। यानी बिना प्रलय के भगवान नहीं है। निर्माण का जो निर्माण हो, पालन हो, वो भी भगवान, और प्रलय हो तब भी भगवान। यानी प्रलय होना जरूरी है। तो ये जो हमारे, अ, ब्राह्मण वर्ग है वो भगवान का किस तरह से मतलब निकालता है। लेकिन अब यहाँ भगवान का जो मतलब है, अगर वो हम अपने अनुसार निकालेंगे तब क्या निकालेंगे। लेकिन पहले एक बार फिर इनके और जो चीज़ें हैं, जैसे भागवत है, उसमें क्या लिखा गया है, एक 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 में तो पहले श्लोक में कहा गया है जिससे संसार उत्पन्न हो, जिससे संसार का पालन हो, जिसमें संसार का लय हो, उसका नाम भगवान shrikrishna है। यहाँ पर तो भगवान सभी शक्तियों से उक्त होते हैं, अर्थात भगवान से में सभी शक्ति प्रकट होती है। भगवान के नाम अनंत हैं, अनंत रूप हैं, अनंत लीला है और परिकर भी होता है। तो आप सभी यहाँ पर बड़े गौर से समझिएगा, भगवान का मतलब इनका कोई एक देवी देवता जो इन्होंने बनाया है, लेकिन असली वास्तविक शब्दों में अगर हम देखते हैं तो हमारा जो विकिपीडिया है, यानी गूगल पे विकिपीडिया भी लोग अपडेट करते हैं, यहाँ पर भगवान के भी अर्थ बताए गए हैं। भगवान का इन्होंने ब्राह्मणी कल्चर में भी बताया हुआ है और एक जो इन और लोगों के बीच में प्रचलित कल्चर है उसका भी बताया। तो भगवान दो शब्दों से मिलकर बना है, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं। पहला भग और दूसरा वान, और भग और वान और दोनों अलग-अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर भग का जो आ, अर्थ है, अर्थात भग का मतलब यानी अर्थ क्या है, स्त्री की योनि या कोई भी योनि हो जो योनि कहलाती हो, जिसे हम योनि कहते हैं, उसका मतलब है भग। और वान का मतलब यानी उसका अर्थ क्या है, वान का मतलब उसको रखने वाला, उसका संचालन करने वाला, उसको उपयोग करने वाला, यानी तो इसका जो दोनों का मतलब निकल रहा है, यानी कि वो योनि को चलाने वाला, यानी योनि को संभालने वाला, जैसे हम ले सकते हैं इसे धनागार, तो जहां धन रखा रहता है उसे धनागार कहते हैं। धनवान, जहां जो धन जिसका जिसके पास धन बहुत सारा रहता है, यानी जो धन का मालिक है वो धनवान कहलाता है। उसी तरह कोचवान, यानी जो रथ को चला रहा होता है, रथवान, कोचवान, है ना। तो इस तरह कई भाषाएं हैं जिनसे स्पष्ट होता है कि इसका वास्तविक मतलब क्या होता है। लेकिन इस अर्थ को लोग स्वीकार नहीं करते, क्योंकि थोड़ा सा इसमें शर्मिंदगी महसूस होती है कि यह कैसा अर्थ है। लेकिन अब आते हैं हम इसके वास्तविक अर्थ में। अगर हम इसके वास्तविक अर्थ की बात करें तो इसका वास्तविक अर्थ क्या है, लेकिन संस्कृत में भी जो इसका दे रखा है टुकड़ों में बना के कि कैसे क्या, किसका क्या मतलब है, तो संस्कृत भाषा में भंज धातु से बना है। भग जो है, भगवान जो है, भंज धातु से बना है, जिसका अर्थ है सेवायाम, जो सभी की सेवा में लगा रहे, कल्याण और दया करके सभी मनुष्य जीव भूमि गगन वायु अग्नि नीर को दूषित ना होने दे, सदैव स्वच्छ रखे, वह भगवान होता है। तो यहाँ पर स्पष्ट होता है कि इन्होंने बनाया तो सब बनाया तो इसका अर्थ सही निकाला है, लेकिन वास्तविक अर्थों में इसका अर्थ आपको इन्होंने जो बताया है वह आपके सामने स्पष्ट नहीं होता, क्योंकि इसके पीछे के भी कारण हैं। क्योंकि अगर हम बात करें कि जैसे इन्होंने कह दिया भगवान, भगवान में क्या बताया, जमीन को, वायु को, इन सब को जो संस्कृत के भंज धातु से बना है, लेकिन क्या कभी इन्होंने इसका मतलब जाना है? इसका मतलब इन्होंने नहीं जाना, इन्होंने इसका मतलब हमें गलत दिया है। यानी एक तरफ तो ये कह रहे हैं भगवान का मतलब भूमि, गगन, वायु, नीर है, लेकिन इसका मतलब इन्होंने हमें गलत दे दिया, हमें इस उसका मतलब दे दिया, एक आकार दे दिया। कौन सा आकार दे दिया? देवी देवताओं का। हमारे सामने कैसे कैसे भगवान प्रस्तुत कर दिए, तैंतीस करोड़ देवी देवताओं को हमारे सामने भगवान की श्रेणी में हमारा पालन पोषण करने के लिए तैंतीस करोड़ लोगों की एक बड़ी संख्या लाके खड़ी कर दी। लेकिन भगवान का वास्तविक और जो शाब्दिक अर्थ है वह क्या निकलता है, यह मैं आप सभी को अब बताता हूं। तो साथियों, भगवान का यहां जो शाब्दिक अर्थ है, भा से भूमि, गा से गगन, वा से वायु और आ से अग्नि और ना से नीर। तो हम इस भगवान से कैसे खुश रह सकते हैं, भगवान हम पर कैसे खुश रह सकते हैं, यहीं से सारा रहस्य निकल के आता है। लेकिन हिंदू धर्म जो हमारा है, इसमें भगवान का मतलब केवल केवल कौन है? vishnu है, ब्रह्मा है, महेश है, दुर्गा है। तो भगवान का मतलब हमारे सामने तरह तरह के जितने ये देवी देवता हैं, इनका फीचर सामने आ जाता है जब हम भगवान का नाम लेते हैं। लेकिन जब हम भगवान का नाम लेते हैं तो जब ये फीचर हैं, जो ये ड्यूटीज़ हैं इनकी, जो भगवान की ड्यूटीज़ हैं, क्या वो ड्यूटीज़ में अपने खरे उतरते हैं जिसे हम भगवान कहते हैं? क्या आपने कभी इनका एहसास किया है? तो भगवान कैसे आपके पहरेदार होंगे, कैसे आपके चौकीदार होंगे, उसके लिए मैं अभी आपको अपने अगले अंश में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं बताऊंगा कि अगर भगवान हमारे ये देवी देवता, ये मूर्तियां जो तरह तरह के तैंतीस करोड़ की दे रखी हैं, यानी हमारे सूर्य देवता भी, इंद्र देवता भी, ये सारे सारे रथ लेके, कोई रथ लेके निकल रहा है, कोई क्या ले निकल रहा है, सूर्य थक जाते हैं, उनके घोड़े रुक जाते हैं, मलमास लग जाता है, तरह तरह की चीज़ें आती हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये जो सारे देवी देवता जिन्होंने आकार ले रखे हैं, तरह तरह की चित्र, इनकी फ़ोटोएं देख लो, मनमोहक फ़ोटोएं आप देखो, एकदम दिल भा सा जाता है कि गजब, कितने बढ़िया सुंदर हमारे हैं। लेकिन क्या अभी सोचा है कि भगवान कभी खीर खा के पैदा होगा? भगवान को क्या अवतार लेने की ज़रूरत पड़ेगी? भगवान को क्या जाके अपने पसीने से बच्चा पैदा करना होगा? भगवान को क्या किसी को घड़े से पैदा करना पड़ेगा? जब उसने गर्भ स्थापना के लिए बच्चेदानी दे रखी है तो क्या उसे ज़रूरत पड़ेगी वो घड़े में पैदा करेगा? तो क्या इस तरह मछली के पेट में पैदा करेगा? क्या इस तरह वह दूसरों को बदनाम करेगा? आप खुद को बदनाम करने के लिए जाके वह तरह तरह के पृथ्वी पर पैदा हुए स्त्रियों के साथ छल करेगा, उनके साथ संबंध बनाएगा। क्या ऐसा ishvar कर सकता है? भगवान कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता। तो साथियों, अगर भगवान इस आकार में होता कि वह किसी की जाके मदद कर पाता तो निश्चित तौर पर आपको कभी कोई तकलीफ ना होती। आपके दरवाजे पर हर वो साजो सामान लगे होते और कोई इस पृथ्वी पर दुखी ना होता यदि वास्तव में इस इन आकार देवी देवताओं के आकार वाला भगवान होता। तो भगवान के वास्तविक मतलब को हम अभी समझेंगे, लेकिन पहले बात करेंगे अगर इनके पास शरीर है तब ये जब भूकंप आता है तो उनको पता नहीं चलता कहाँ होते हैं। हुदहुद जैसे तूफान आते हैं तब ये नहीं पता चलता, उसमें भी लोग मारे जाते हैं हजारों की संख्या में, कभी भगवान नहीं आके बचाते। फिर ट्रेनों के एक्सीडेंट होते हैं, बड़े-बड़े एक्सीडेंट होते हैं, पलट नहीं पद मतलब ट्रेनें पलट जाती हैं, लेकिन ये भगवान कभी मदद करने नहीं आता। और आप देखिए देश में बहुत सारे बम विस्फोट हुए हैं, हमारे देश में पुलवामा जैसी घटनाएं हुई हैं। तो क्या अगर हमारे पास 33 करोड़ देवी देवता में क्या किसी का एक भी, एक का भी जमीर नहीं जागा कि हमारे देश की सैनिक हैं, हमारे देश के बहुत सारे लोगों की पूजा खा रहे हैं, उस पूजा खाने के बाद भी उन्होंने उन सैनिकों को बचाया नहीं। तो फिर बात करते हैं यहाँ केदारनाथ की बाढ़ में भी बहुत सारे लोग बह गए, लेकिन कोई भी बचाने वाले नहीं आया। और आप देखिए छोटी-छोटी बच्चियों के साथ मंदिरों में दुर्घटनाएं हो जाती हैं, उनके साथ उनकी इज्जत लुट जाती है, लेकिन ये हमारे जो 33 करोड़ हैं इनमें से कोई नहीं आता। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि हम भगवान के वास्तविक स्वरूप को तभी समझेंगे पहले जब हम समझेंगे कि ये भगवान हैं कहाँ, ये आते क्यों नहीं। तो अब आप देखते हैं सबसे बड़ी बात, मैं जहाँ रहता हूँ इसी गांव से ए, एक पूरी गाड़ी जाती है, पूरा परिवार जाता है बालाजी का दर्शन करने के लिए, और रास्ते में एक्सीडेंट होता है, उस कार में छः के लोग, छः के छः लोग मारे जाते हैं, लेकिन वहाँ पर बालाजी आके उनको बचाते नहीं हैं। फिर देखिए चारों धाम की यात्रा करने के लिए बसें जाती हैं, वहाँ खाई में पलट जाती हैं, और फिर क्या होता है वो सारे के सारे लोग मारे जाते हैं। तो हम यहाँ पर हमें यही समझना है कि आखिर अगर ये 33 करोड़ देवी देवता सशरीर होते और इसके बाद इन लोगों के पास अपनी कोई चेतना होती तो निश्चित तौर पर आपको ऐसी तकलीफ़ें ना होती। तो ये जब तकलीफ़ें आप समझोगे तभी भगवान को समझ पाओगे कि असली भगवान क्या है। और फिर जैसे अभी आप देखिए, नक्षत्र दोष बताएंगे सब आपको कि नक्षत्र दोष है, लगन खराब है और पिछले जन्म का पाप है, दुनिया की कहानियां आपको बताते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको नहीं बताते। यहाँ तक कि इवन यहाँ पर मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा का भी प्रावधान यहाँ पर है, लेकिन इस मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा के बाद भी हमारे साथ क्या साढ़े साती चलती है और शनि हमारे ऊपर सवार होते हैं और, और भी बहुत सारी चीज़ें हमारे साथ ऐसी जुड़ी हुई हैं जो हमें हमारे साथ जो क्षति होती है उसकी भरपाई हम नहीं कर पाते हैं और हम संकटों में घिरते चले जाते हैं, लेकिन भगवान का हमारे पास आना नहीं हो पाता। बहुत सारे ऐसे उपाय हम करते हैं कि भगवान हमारी मदद करे आके, लेकिन हम वास्तविक भगवान को नहीं समझ पाते। तो हमारा वास्तविक भगवान कौन है? भा माने भूमि। अगर हम अपनी भूमि को साफ सुथरा स्वच्छ रखेंगे, यानी कि यहाँ पर हम बात करेंगे कि अब भगवान कैसे हमारी मदद करेंगे, वास्तविक भगवान कौन है। तो अब यहाँ पर हमें समझना होगा कि भगवान है कौन, भगवान कैसे हमारी पहरेदारी करेगा, भगवान हमारी कैसे चौकीदारी करेगा, भगवान कैसे हमारे सारे काम बनाएगा। अब आपको मैं बताने वाला हूं, तो आप बहुत गौर से सुनिएगा, भगवान कैसे आपकी मदद करेगा। भूमि यानी आप भूमि पर जो काम करने वाले लोग हैं, भूमि पर जो उपज होती है, फसल होती है, उसे हमें कैसे, उन लोगों को जो इस पे काम कर रहे हैं, भूमि पे पहली बात तो हम गंदगी ना फैलाएं। दूसरा, जो भूमि पे फसलें उगाई जा रही हैं, जो फसल उगा रहे हैं, उनकी हम ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें, और क्योंकि वही भूमि हमें खाने को देगी, और जब हमें खाने को देगी तो निश्चित तौर पर हम, हमारा शरीर पुष्ट होगा और हम मजबूत होंगे और हमें अच्छा महसूस होगा, यानी कि भगवान हमारी मदद कर रहा है। भगवान कौन? भूमि हमारी मदद कर रही है जब हम भूमि को संरक्षित रखते हैं। तो अब यहां पर आप सभी को समझ में आ गया होगा कि वास्तव, वास्तविक तौर पर जमीन से ही हमारा जीवन चलता है, जमीन से ही हमें पानी मिलता है, जमीन से ही हमें और भी सारे संसाधन मिलते हैं, जमीन पर चलकर ही हम कहीं जाते हैं, आते हैं, हर काम कर पाते हैं। तो जमीन यानी भूमि, भूमि ही हमारी जन्मदाता है, जन्म संरक्षण करती है, हमारा जीवन है। अब आते हैं, बात करते हैं गगन की। गगन से अगर आप अपना वातावरण प्रदूषित नहीं करेंगे, वातावरण दूषित नहीं करेंगे तो आप बारिश होगी, और जब बारिश होगी तो हमें पृथ्वी पर जल मिलेगा, हमारा जल स्तर ठीक रहेगा। और अगर हमारा जल स्तर नीचे चला जाएगा, हमें पानी नहीं मिलेगा, तो हम खत्म हो जाएंगे। तो हमें अपने एटमॉस्फेयर को यानी इस गगन को सुरक्षित रखने के लिए, जब हम उसे सुरक्षित रखेंगे तो कृपा होगी। ये गगन जो है हम पर कृपा करेगा, और कृपा करेगा तो हम वो कृपा हमें ही मिलेगी, ये किसी दूसरे को मिलने वाली नहीं है। इस, इसमें कोई बंटवारा नहीं हो सकता, इसमें कोई भेदभाव नहीं कर सकता, इसमें कोई अलग से जो कृपा होगी वो पूरे मानव जाति पर होगी। तो यही हमें समझना पड़ेगा कि हमारा वास्तविक भगवान कौन है, वास्तविक भगवान को हमें कैसे सुरक्षित रखना है, क्योंकि हम सबसे विवेकशील प्राणी हैं। तो भगवान अपने लिए हमें तैयार करना है, भगवान को कैसे सुरक्षित रखना है। तो भगवान को जब हम इस तरह से बनाएंगे तो भगवान हम पर मेहरबान होगा, क्योंकि अगर वो शरीर का रूप देवी देवता होते, अगरबत्ती फूल बत्ती दिखाने वाले होते, तो हम उनसे कह सकते थे कि हम मरे ना, हमारी मृत्यु ना हो। तो अगर ईश्वर होता वास्तव में वो वाला जो अलौकिक है, दैविक है, वो होता तो हम मरते ना, क्योंकि ये बार बार मरना जन्म लेना, क्या उस वो कोई खिलाड़ी है क्या कि हम लोगों से खेलता रहता? तो यही हमें समझना है। फिर अगला हमारा क्या है, वाह। वाह माने वायु। वायु का मतलब सीधा सीधा आप समझिए ऑक्सीजन। अगर हम अपनी फैक्ट्रियों से और अन्य प्रकार से खेती के कार्यों से, जैसे पराली लोग जला देते हैं तो धुआं धुआं फैल जाता है, तो ऑक्सीजन डिस्टर्ब हो जाती है। तो जो हमारा सांस का मामला है, हमें बीमारियां तरह तरह की हो जाएंगी, और जो तरह तरह की बीमारियां हो गई तो समझो भगवान नाराज हुआ। फिर हम दोष देते हैं उस अलौकिक शक्ति को, जबकि भगवान हमारा यही है जो हमारे इर्द गिर्द है, हमारे आसपास है। तो हमें समझना होगा कि हमारा भगवान कौन है। तो हमारा जो ये वायु है, वायु हमारी प्राणदाता है। तो इस प्राणदाता को हमें सुरक्षित रखना है। जब हम सुरक्षित रहेंगे तो स्वस्थ रहेंगे, जब स्वस्थ रहेंगे तो हमको उस अलौकिक वाले की ज़रूरत नहीं होगी। हमें ज़रूरत होगी कि हमारा ये पूरा यहीं से हो जा रहा है, हमें अलौकिक उस पार नहीं जाना जो कभी मिलने नहीं आता, देखने नहीं आता, उसकी ज़रूरत हमें नहीं होगी। फिर आते हैं हम बात करते हैं किसकी, अग्नि की।
अग्नि की हमें कितनी ज़रूरत होती है, सूर्य के द्वारा जो प्रकाश आता है या अग्नि जो इधर से जलाई जाती है, तो इन चीज़ों से कैसे हमें फ़ायदा है। इससे हमें फ़ायदा है कि हम पक, कोई चीज़ है पका के खा लेते हैं, हमें ठंड लग रही है हाथ सेक के अपना काम चला लेते हैं कि हम रज-, कपड़े कम हैं उससे भी काम चल जाता है आग जला के। तो हमारे लिए भगवान कौन है? ये भगवान के शब्दों में से एक शब्द जो वह में डंडा लगा हुआ है, वह आ, वह हमें कैसे हर सुविधा उपलब्ध कराता है। तो ये है भगवान जो आपके सामने आके आपसे मुलाकात कर रहा है। जो आपके आगे थाली आ रही है, उस थाली में जो खाना पका हुआ रखा हुआ है वो इसी भगवान के एक डंडे से आ रहा है। तो हमें किसे सुरक्षित रखना है, किसे अपने लिए काम पर लगाना है। तो यहां पर यह समझ रहा है कि यह भगवान हमारे लिए काम आके कर रहा है, दूसरा कोई नहीं कर रहा। किसी भी देवी देवता को कर लो, जब ये मन बच-, छोटी-छोटी बच्चियों की पुजारी पुरोहित उनकी इज्जत से खेल जाते हैं तो कोई नहीं आता, कोई नहीं आता। अगर कोई कहीं आया हो तो बता दो, नहीं आया। तो हमें समझना होगा कि भगवान कौन है। तो अब चलते हैं, हम बात करते हैं ना से नीर की। नीर की उपयोगिता तो एक प्यासा ही जानता होगा, जिसे प्यास लगी हो, खूब गर्मी हो रही हो, बहुत भयंकर प्यास लगी हो, गला सूख रहा हो, तो ऐसा लगता है कि बस अब प्राण गए। जब यह हो गया कि प्राण अब गए, तब समझिए कि अब अलौकिक शक्ति नहीं बचाएगी, खाली एक घूंट पानी बचाएगा। तो एक घूंट पानी, वो नीर आपका भगवान हुआ, दूसरा भगवान नहीं आएगा। तो इसलिए आप सभी इस बात को अपने इस विवेक में ठूंस ठूंस कर बैठा लीजिए कि भगवान आपकी ये प्रकृति है। प्रकृति कैसे है? यानी भूमि, गगन, वायु, अग्नि, नीर, यही हमारी प्रकृति ही हमारी भगवान है। तो हम प्रकृति के सहभागी बने। जब हम प्रकृति के सहभागी बनेंगे, कैसे सहभागी बनेंगे? वृक्षारोपण करेंगे, वायु प्रदूषण नहीं करेंगे, जल प्रदूषण नहीं करेंगे, और तरह तरह के जो प्रदूषण फैलाते हैं हम लोग, है ना, वो सारे बंद कर देंगे, तो हमारी पृथ्वी खुशहाल रहेगी और हमारा गगन स्वच्छ रहेगा, हमारा पानी हमें अधिक अधिक मिलता जाएगा और हम अपना लंबा जीवन जी पाएंगे। जब लंबा जीवन जी पाएंगे इन सबको सुरक्षित करते हुए, तो हमारा भगवान यही हमारी प्रकृति है। प्रकृति के सहभागी बने, क्योंकि इसी में ही हमारा जीवन सुरक्षित है। हमारा भगवान जो अलौकिक है वो कभी हमारी मदद नहीं कर सकता, क्योंकि इनके फेर में आज तक कोई न सुरक्षित रहा है, न कोई रह पाएगा। क्योंकि इस बारे में हम बात करते हैं कि कुछ घालमेल जो हुए हैं पीछे, उन घालमेल हमें सिखाते हैं कि भगवान कहीं पर भी नहीं बसता। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं, वेद पुराण, वेद पुराण संत मत एहू, सकल सुकृत फल राम सनेहू। वेद में जब राम का नाम ही नहीं है तो वेद का मत राम के संबंध में क्या हो सकता है? और यही सबसे बड़ी बात है कि वेदों में राम का कहीं नाम नहीं है, और जब वेदों का वहाँ राम का नाम नहीं है तो ये पूरी की पूरी जो कहानियाँ बनाई गई हैं, ये प्रपंच वाली कहानियों से आप बचें और आप असली भगवान को पहचानें। jago panch का यही मकसद है। इसी तरह भगवान आपकी चौकीदारी करेंगे, भगवान आपकी रक्षा करेंगे, भगवान आपके साथ पल पल हैं और रहेंगे जब आप प्रकृति के सहभागी बनेंगे और इनको पहचान पाएंगे। तो साथियों, आज का वीडियो ये आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें और जो नए साथी देख रहे हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन की घंटी भी दबा लें जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक त्वरित गति से पहुंच जाए। इसी के साथ आपसे विदा। जय भीम, जय मंडल जी।